सेहत के लिए पुदीने के फ़ायदे तो आप सभी लोगों को पता है, लेकिन क्या आपको पता है कि पुदीना आपकी स्किन का भी डॉक्टर है? पुदीने के इस्तेमाल से आपकी स्किन चमकती दमकती बन सकती है। आज इस video में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कमाल के कुछ पुदीने मतलब mint leaves hacks. तो उसको जानने के लिए इस video को आगे देखते रहिए। पुदीना ना ही सिर्फ सेहत के लिए बल्कि स्किन के लिए भी अच्छा होता है। तो चलिए आगे मैं आप लोगों को बताती हूँ कैसे आप अपने चेहरे को खिलखिलाता बना सकते हो पुदीने के इस्तेमाल से। गर्मियों के मौसम में अगर आपके चेहरे पे बहुत सारे pimple ने अटैक कर दिया है तो उसको दूर करने के लिए आप पुदीने का फेस पैक लगा सकते हो अपने चेहरे पे। और इसके लिए आपको कुछ ताज़े ताज़े पुदीने के पत्ते ले लेने हैं, उनको पीस लेना है और उसको जहाँ जहाँ पे pimple हुए हैं वहाँ पे डैप करके लगा देना है। पूरी रात रखना है और सुबह उठ के चेहरे को धो देना है और उसके बाद चेहरे पे कोई अच्छा सा मॉइस्चराइज़र लगा देना है। रेगुलर ऐसा करने से आपके चेहरे की सेंसिटिविटी कम हो सकती है और चेहरे पे पिंपल्स की साइजेस भी छोटी हो सकती है। अगर आपका स्किन है बहुत ज़्यादा सेंसिटिव और अपने चेहरे पे आप स्क्रब नहीं कर पा रहे हैं तो उसके लिए भी आप पुदीने का इस्तेमाल कर सकते हैं। पुदीने के पत्ते को लीजिए, उनको पीस लीजिए और उनके साथ थोड़ा सा शक्कर मिला लीजिए और उसको अपने चेहरे पे लगाइए और उसके बाद चेहरे को धीरे धीरे स्क्रब कीजिए। चार से पाँच मिनट कीजिए। इससे आपके चेहरे पे ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स नहीं रहेंगी और आपके चेहरे के जो पोर्सेस है जिनमें डर्ट पोल्यूशन भर गया था वो भी धीरे धीरे साफ़ हो जाएंगे। अगर आपके चेहरे पे pimple की वजह से बहुत सारे दाग धब्बे हो गए हैं, उनको दूर करने के लिए भी आप पुदीने का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको पुदीने के पत्ते को लेना है, उसको क्रश कर लेना है और उसके साथ आपको मिलाना है थोड़ा सा हल्दी। दोनों को मिला के एक अच्छा सा पेस्ट बना लीजिए। चेहरे पे जहाँ जहाँ पे दाग धब्बे हैं वहाँ पे आप इसको लगा के पाँच से दस मिनट रखिए। उसके बाद चेहरे को धो दीजिए। रेगुलर ऐसा करने से आपके चेहरे से दाग धब्बे धीरे धीरे गायब हो जाएंगे। गर्मियों के मौसम में अगर आपका चेहरा बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा है, आपके चेहरे पे खुजली हो रही है या फिर चेहरे पे छोटे छोटे दाने निकल रहे हैं, उसको दूर भगाने के लिए भी आप पुदीने का इस्तेमाल कर सकते हैं। पुदीने के पत्ते को क्रश कर लीजिए और उसके साथ थोड़ा सा गुलाब जल मिला लीजिए और अपने पूरे चेहरे पे लेप की तरह लगा के बैठ जाइए पंखे के नीचे। उसके बाद पाँच से सात मिनट रखिए और इसको धो दीजिए। रेगुलर ऐसा करने से आपके चेहरे की सेंसिटिविटी कम होगी और चेहरे पे जलन की जो टेंडेंसी है वो धीरे धीरे कम हो जाएगा।
अगर आपका स्किन है बहुत ज़्यादा सेंसिटिव, चेहरे पे आप मॉइस्चराइज़र भी नहीं लगा पा रहे हैं, तो रेगुलर इस ट्रिक को अप्लाई करें। पुदीने के पत्ते को क्रश कर लीजिए, उसके साथ थोड़ा सा शहद मिला लीजिए। अब इसको आप अपने पूरे चेहरे पे लेप की तरह पाँच से दस मिनट लगा के रखिए। इसको आपको रात में करना है और इसके बाद पाँच मिनट रखने के बाद चेहरे को धो दीजिए। रेगुलर रात में ऐसा करने से आपको चेहरे पे मॉइस्चराइज़र लगाने की ज़रूरत नहीं होगी और आपके चेहरे पे जो सेंसिटिविटी की टेंडेंसी है वो भी धीरे धीरे कम हो जाएंगी। क्योंकि के पत्ते में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, इसीलिए ये चेहरे से कील मुहासों को बहुत ही जल्दी ठीक करता है और इसमें है विटामिन ए, इसीलिए चेहरे की सेंसिटिविटी को दूर करने के लिए पुदीने के पत्ते को हम इस्तेमाल करते हैं। और हनी एक नेचुरल मॉइस्चराइज़र है, इसीलिए दोनों का पैक आप जब स्किन पे लगाएंगे तो आपके स्किन पे अलग से मॉइस्चराइज़र लगाने की ज़रूरत नहीं है। गर्मियों में अगर आपका चेहरा बहुत ज़्यादा ऑयली हो रहा है, बहुत ज़्यादा चिपचिपा हो रहा है, उसको दूर करने के लिए भी आप चुटकियों में बहुत ही ईजी पैक बना सकते हो। उसके लिए आपको पुदीने के पत्ते को क्रश कर लेना है, उसके साथ थोड़ी सी मुल्तानी मिट्टी लेना है, उसको मिला देना है। अलग से इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। दोनों को मिला के एक थिक पेस्ट बना लीजिए और अपने चेहरे पे लगा के पाँच से सात मिनट रखिए। इसके बाद ये जब सूख जाए इसको धो दीजिए। ऐसा आप हर दिन करेंगे तो गर्मियों के मौसम में आपके चेहरे पे एक्स्ट्रा ऑयलीनेस का जो टेंडेंसी है वो दूर हो जाएगा, चेहरा चिपचिपा नहीं रहेगा और खिला खिला रहेगा। ये था मेरा आज का video पुदीने के पत्ते के ऊपर। पुदीने के पत्ते बहुत ही काम के होते हैं। गर्मियों के मौसम में शरीर को ठंडा रखने के लिए इसका शरबत तो हम पीते ही हैं, उसके साथ आप इन सारी छोटी छोटी फेस पैक को बना के अपनी स्किन को खिलखिलाता रखिए और अपनी स्किन को ताज़ा और रिफ्रेशिंग रखिए। Hope you have enjoyed this video और ये video अच्छा लगता है तो इसको शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बटन को प्रेस कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching, bye.